अब सबका हरदीक स्वागत है आपकी यूट्यूब चैनल ग्रिंटीपस अड़वाज चैनल में फ्रैंट्स आसके इस वीडियो में मैं एक एसी स्टॉक के बार में चर्चा करूंगा जिस स्टॉक में अभी हम पोजिशनल ट्रेड कर सकते हैं और पोजिशनल ट्रेड अगर हम करते हैं तो आगे जाके हमें अच्छा कासा मोनाफा मिल सकता है और मिलने की संभाव ना है तुम सारे टेक्टिकल अनलाइसिस को देखते हुए हम उसमें इंवेस्ट करेंगे और आप लोग के सामने में अपना व्यू पेश करूंगा कि स्टॉक अभी किस कंडिशन में है औ और क्यों हम उसमें इंवेस्ट कर सकते हैं और कौन सी लेवल पर उसमें बाइन पोजिशन में बना सकते ही तो अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो पूरी वीडियो को देखिए और जानिये स्किप मात कीजिए तो कॉंसप्ट में जानने से पहले आप लोग को जान करें करना चाहूंगा यह वीडियो में इडिकेशनल प्रफस बना रहा हो जो भी टेक्निक लिए उट्लोग जो भी लेवल पेस्ट करूंगा मेरी खूत की रिचर से अगर आप लोग इसमें इंवेस्ट करते हैं तो आप अपनी फैनेंशाल एडवाजर से सलहा फर्मर्शाल लेन निटी ऑप्षन बैंक निटी फ्यूचर वन लोट 25 यानि 25 रूपे ऑप्षन में जब आप बाई करेंगे तो टू टाइम मर्जिन मिलेगा और अगर फ्रेश सल करते हैं तो सेवन टाइम मर्जिन मिलेगा और मेरे लिंक के थ्रू मेरे थ्रू अगर आप एकांट उपेन करत तो चलिए चलते हैं अब हम स्टॉक पे चलते हैं स्टॉक का नाम है टाटा केमिकल का जो पीहवियर है उसका जो कंडीशन है उसका जो मुबंड है तो रहसा आप लोग देख लीजिए ओकी देखिए फ्रेंस मेहले स्वरी पहले में आप लोगे समने जो एनलेजिस समने देखिए टाटा केमिकल का जो गिरावट है यहाप आप दो देख सकते हैं टाटा केमिकल का गिरावट करीवन कितना 134.83 एन्यारबल 135 पॉइंट स्टॉक एक सो पाइतीस पॉइंट गिर चुके हैं और 19.55 परसं की गिरावट यानि स्टॉक में जो है काफी गिरावट आई एक सो पैतीस पॉइंट का गिरावट और 19.55 परसं की गिरावट इस गिरावट के बाद स्टॉक कुछ दिनों से स्टॉक कुछ दिनों से रेंज बाउन में ट्रेट करते हुए एकी रेंज में ख्लोज हो रहा है तो बो भी मैं अप लोगों दिखा देता हूं ठीक है चलिए मैं पहले मार्क करूंगा देखिए इसको देखिए इस चैनल को देखिए चैनल के अंदर ट्रेट करते हुए जो है ना चैनल को ब्रीक आउट कर पार रहा है ना उपर के तरह भूबंड ना नीचे के तरह भूबंड एक बार इसको टेस्ट करते हुए उपर को टेस्ट कर र आप देखने वाली बात यह है कि हम देख रहे हैं वानडे चार्ट अब वानडे चार्ट में अगर हमें इतना सारा इनलैसिस मिल रहा है और बो भी बहुत ही स्टॉंग पोजीशन अब इस पोजीशन में हमें एक ब्रेक आउट देखनी को मिल सकता है जैसे कि देखिए इसमें काफी गिरा बठें, आप लोग एक चीज ध्यान में रखेएगा, जो stock काफी गिरते हैं, काफी गिर जाते हैं, गिरने के बाद एक range amount में trade करता है, कभी उपर कभी नीचे, कभी उपर कभी नीचे, तब उसका trend अगर उपर की तरव हैं, तो एक breakout होने का possibility होता है, और उ उपर की तरव एक movement होने का possibility जादा होता है, और वो movement कोई normal movement नहीं, एक up movement, आप what continuation, बहुत ही तेजी गती से आपको एक trend देखने को मिल सकते हैं, अभी देखिए, इस level को देखिए, कितना बाद टेस्ट किया, एक बार, दो बार, तीन बार टेस्ट किया, और अभी चार बार टेस्ट किया, अभी चार बार टेस्ट किया, अभी चार बार टेस्ट किया, अभी इस level को अगर breakout करते हैं, तो उपर की कि इस दोनों लेवल के अंदर ही ट्रेट करते हुए क्लोज वाए रेंज बाउन में ओके तो चलिए अगर हम केंडल चार्ट में देखें तो केंडल चार्ट में भी आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं देखिए वो गिरावट अभी 20 continue है करीबन दो मेहना हो चुका है करीबन दो मेहना से स्टॉक में डाउन ट्रेड है 135 प्वैंट की गिरावट नेरबल 20% की गिरावट और उस गिरावट के बाद स्टॉक अभी एकी रेंज में ट्रेड कर रहा है थिक है तो चलिए यहापर में दिखा दे आप लोगो तो देखिए फ्रेंट्स यहापर ठीक है अभी आपको मिल गया ना एकी रेंज में ट्रेट देखिए यहापर भी में दिखा देता आप लोगो ठीक है अभी देखिए इस लेवल को जैसे ब्रेक आउट करते ना तो उपर के तरब एक बड़े आउचाल देखने को मिल सकते हैं तो उसमें अभी हम एक बाइन पोजिशन बिना सकते हैं तो चलिए लेवल क्या रहेगा तो चलिए फ्रेंट्स अब हम लेवल देख लेते हैं ठीक है जो हम बाई करेंगे अगर हम बाई करते हैं तो हम बाई करेंगे बाई 575 575 में हम बाई करेंगे यह हो गया अब हमारा तार्गेट क्या होगा चलिए आप हम तार्गेट देख लेते हैं हमारा तार्गेट होगा फ्रेंस हमारा तार्गेट होगा आप हाँ इक हमारा तो तार्गेट आप होगा यह रहगा हमारा से कंद तार्गेट एवर हमारा first target रहेगा कितना रहेगा friends first target first target रहेंगे 592 ओके अब हमारा stop loss क्या रहेगा चलिए stop loss देख लेए तो ही अब हमारा stop loss रहेगा stop loss रहेगा 550 ओके फ्रेंड्स तो चलिए हम buy कहां से कर सकते हैं करेंगे हम 575 में हमारा first target रहेगा 592 और second target रहेगा 622 और stop loss रहेगा 550 तो हमें आशा है आप लोग को जानकरी प्राप्त हो चुकी है अगर आप लोग इसमें इंवेस्ट करते हैं तो आप अपनी प्रेंशाल एडवाजरी के साथ सलाव प्रमेशाल लेने के बाद इंवेस्ट करें जो टेक्निकल अनलेसिस मैंने देखा जो मैंना अब्जर्व किया वही मैंने आप लोगे सामने पेश किया है मैं अपना व्यू पेश किया आप लोगे सामने अब बाकी आप लोग को करना है क्या करना है तो फ्रेंश अगर आप लोग पेट सर्विस देना चाहते हैं तो मुझे कॉंटक्ट कर सकते हैं डेली तीन को परवट करता हूं 80% करते हैं तो निप्टी ऑप्शन और स्टाउक ऑप्शन का कॉल फ्रें में बिनेंगे तो आज के लिए इतना सा ही वेड़ेश वेपने करें जान्ने मां थैंक्स पर वाज़ आज़ेगे